Hello sps astrology lovers, this is Shankar Pratap Singh and you are watching sps astrology. Guys, आज मैं आपको बताने वाला हूं सेवा और परोपकार के थ्रू आपको कैसे fame मिल सकता है। यानी जब आप लोगों की सेवा करते हैं, परोपकार का काम करते हैं, लोगों की मदद करते हैं, तो उसके थ्रू आपको कैसे fame मिल सकता है। और जो भी आपका fame है उसका संबंध सीधा आपके बर्थ चार्ट से जुड़ता है। अगर आपके बर्थ चार्ट में ये वाला योग बनता है कि जहां पर आप लोगों की मदद करते हैं, सेवा करते हैं, परोपकार करते हैं और उसके थ्रू अगर fame मिलने का योग है तो आपको 100% fame मिलता है। लेकिन सिर्फ फेमस होने के लिए सेवा और परोपकार नहीं करना चाहिए। यानी अगर आप अपने मन के अंदर स्वार्थ रख के सेवा और परोपकार कर रहे हैं और सोशल मीडिया पे दिखा रहे हैं कि आपने इतने लोगों की मदद करी, इतने लोगों की हेल्प करी, तो वो सेवा और परोपकार नहीं है, वो सिर्फ एक fame को गेन करने का एक तरीका है। यानी उस चीज़ के थ्रू आप अपनी टीआरपी को बढ़ाते हैं, आप अपने आप को फेमस करते हैं और दुनिया के सामने ये दिखाते हैं कि आप लोगों की सेवा कर रहे हैं। सेवा ऐसी होनी चाहिए कि अगर आप किसी की सेवा कर रहे हैं तो उसका पता किसी को भी ना चले। हाँ, वो लोगों की अलग बात है कि लोग आपके बारे में किसी और को बता दें या सोशल मीडिया पे बता दें या उसके थ्रू आपको fame मिल जाए, लेकिन अगर सिर्फ आप फेमस होने के लिए लोगों की सेवा कर रहे हैं, परोपकार कर रहे हैं, तो वो सेवा और परोपकार नहीं है, वो सिर्फ एक फेमस होने का एक तरीका है, एक ट्रेंड है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके बर्थ चार्ट में ऐसा कौन सा योग बनता है जिससे आप ये जान सकते हैं कि सेवा और परोपकार के थ्रू आप कैसे फेमस बन सकते हैं। अब बात यह आती है कि लालच और स्वार्थ, ये दो ऐसी चीजें हैं जो इंसान से कुछ भी करवा सकती हैं। यानी अगर आपको फेमस होना है और उसका अगर लालच आपके मन के अंदर पल रहा है कि भाई मैं फेमस हो जाऊंगा तो मेरे साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें जुड़ेंगी जिसके बाद मैं अर्निंग कर पाऊंगा और बहुत सारी चीज़ें मैं प्रॉपर तरीके से कर पाऊंगा, और ये जो लालच आप जो मन के अंदर लेके चल रहे हैं और इसके लिए अगर आप लोगों की सेवा कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं, तो बहुत गलत है। लेकिन अगर इसका योग आपके बर्थ चार्ट में बन चुका है, अगर इसका योग आपके बर्थ चार्ट में बना हुआ है, तो आप ऐसा कोई ना कोई काम जरूर करेंगे जिसके थ्रू आपको fame मिले, चाहे उसके बारे में आपको पहले से पता हो चाहे पता ना हो।
तो सेवा और परोपकार के बारे में अगर आपको जानना है तो उसके लिए आपको अपने बर्थ चार्ट के ट्वेल्थ हाउस को देखना होगा और ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड की पोजीशन को देखना होगा। अगर आपके बर्थ चार्ट में ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर अपने एग्जल्टेशन में है या अपने ऑन साइन में है, तब सेवा और परोपकार के थ्रू आपको बहुत नाम और fame मिल सकता है। और ज्यादा नाम और fame आपको जब मिलता है जब ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड टेंथ हाउस में प्लेस्ड हो और टेंथ हाउस के लॉर्ड की पोजीशन अच्छी हो। ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर टेंथ हाउस में है, टेंथ हाउस का लॉर्ड अगर ट्वेल्थ हाउस में है, तो ये भी एक प्रकार का बहुत बड़ा राजयोग माना जाता है। और अगर राहु का एस्पेक्ट राहु का एस्पेक्ट अगर ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड के ऊपर पड़ जाता है और ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर अपने एग्जल्टेशन में और टेंथ हाउस में प्लेस्ड है, तो आप बहुत फेमस हो सकते हैं अपने सेवा और परोपकार के थ्रू। तो आपके बर्थ चार्ट में अगर कोई ऐसा योग बन रहा है कि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर अपने एग्जल्टेशन में है, ऑन साइन में है या टेंथ हाउस में है, टेंथ हाउस में तो बहुत ही अच्छी बात है, टेंथ हाउस का संबंध ही fame से होता है, पब्लिक विजिबिलिटी से होता है। टेंथ हाउस में अगर योग बन रहा है तो उससे अच्छा कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी अगर ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अपने एग्जल्टेशन में है, अपने ऑन साइन में है, चाहे कहीं भी हो, अपने एग्जल्टेशन में चाहे कहीं भी हो, और अगर अपने ऑन साइन में होगा तो ट्वेल्थ हाउस में ही होगा, और अगर उसके ऊपर राहु का एस्पेक्ट पड़ जाता है तो सेवा और परोपकार के थ्रू आपको काफ़ी fame मिल सकता है। लेकिन एक समझने वाली बात यह है कि सिर्फ परोपकार और सेवा इसलिए ना किया जाए कि आपको उसके थ्रू fame मिले। अगर आप परोपकार और सेवा कर रहे हैं तो सच्चे मन से करें, सच्चे दिल से करें, यही आपके लिए परोपकार और सेवा है। सो गाइज, आज मैंने आपको बताया परोपकार और सेवा के बारे में। अगर आप भी जानना चाहते हैं किसी ऐसी चीज़ के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें या पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.